हेलो मित्रों, welcome to technical competition various online YouTube channel. दोस्तों, भाई बहनों, हमारे Technical competition various में आप लोगों का स्वागत है मित्रों। तो मित्रों, आज हम लोग भारतीय राजव्यवस्था पढ़ेंगे। क्या भारतीय राजव्यवस्था? मित्रों, वीडियो शुरू करने से पहले आप लोगों से दरख्वास्त है, आग्रह है, रिक्वेस्ट है, आप लोग अपने सभी दोस्तों को शेयर कर दीजिए ताकि वो भी क्लास ले सके। मित्रों, जिन भाई बहनों ने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए मेरे चैनल technical competition various को, आप लोग प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए और लाइक कीजिए पसंद आए तो, और अपना राय देना हो तो मित्रों आप लोग नीचे कमेंट बॉक्स होगा उसमें अपना राय दे सकते हैं, रिप्लाई कर सकते हैं। मित्रों, हम हम यानी कि मैं रवि प्रकाश मित्रों आप लोगों के लिए बहुत बड़ा सेशन ला रहा हूं मित्रों, लुसेंट ऑब्जेक्टिव। क्या मित्रों, लुसेंट वस्तुनिष्ठ सामान्य ज्ञान का पूरा किताब, पूरा ऑब्जेक्टिव किताब का मित्रों मैं आप लोगों को प्रोवाइड करने जा रहा हूं मित्रों। लुसेंट का पूरा ऑब्जेक्टिव मित्रों, लगभग हजारों क्वेश्चन उसमें है पूरा किताब में लुसेंट का, और मित्रों स्पीड स्पीडी सामान्य विज्ञान का, स्पीडी सामान्य रेलवे सामान्य विज्ञान का पूरा किताब आप लोगों को मैं प्रोवाइड करूंगा मित्रों, चैप्टर वाइज चैप्टर वाइज मित्रों। तो है ना बहुत खुशी की खबर। तो मित्रों ये क्लास आज या कल से स्टार्ट मैं कर दूंगा मित्रों। टॉप क्वेश्चन मैं तैयार कर चुका हूं मित्रों, टॉप टॉप क्वेश्चन, और पूरा किताब से, किताब ही मित्रों, किताब ही आपको प्रोवाइड करूंगा मित्रों अपने यूट्यूब के माध्यम से मित्रों। ये ये मत सोचिए कि मित्रों यूट्यूब पर यानी कि यानी कि बहुत सारा टीचर है तो यानी कि अच्छा कंटेंट प्रोवाइड करते होंगे, ऐसी बात नहीं है मित्रों। प्रूफ के साथ ओरिजिनल बुक से मैं आप लोगों को प्रोवाइड करूंगा ताकि आप लोग भी देखिएगा तो कहिएगा हाँ सर सही बोले हैं। मैं फुल्ली ओरिजिनल बुक से ही आप लोगों को पढ़ाऊँगा मित्रों, बुक से ही, बुक से ही कंटेंट बनाऊंगा, बुक के द्वारा ही पढ़ाऊंगा मित्रों। लुसेंट सामान्य विज्ञान और मित्रों सॉरी लुसेंट सामान्य ज्ञान और एसपीडी सामान्य विज्ञान। तो मित्रों इसके लिए आप लोग तैयार हो जाइए। और हाँ, हमारा क्लास का शेड्यूल आप लोगों को वीडियो में अपलोड कर दिया गया है मित्रों। पूरा तीन हज़ार क्वेश्चन का जीके जीएस महायुद्ध है और दो हज़ार क्वेश्चन का साइंस का युद्ध चल रहा है और चैलेंजिंग सेशन साइंस का चल रहा है और जीके का भी चल रहा है। और यानी कि जनवरी का यानी कि हम करंट अफेयर मासिक आप लोगों को प्रोवाइड कर दिए हैं जनवरी दो हज़ार बीस का, फरवरी का एक दो दिन में प्रोवाइड कर देंगे मित्रों। तो मित्रों चलिए आते हैं हम लोग क्वेश्चन एक पे। किस अधिनियम द्वारा भारत के गवर्नर जनरल को अध्यादेश जारी करने की शक्ति प्रदान प्रदान की गई है मित्रों? ऑप्शन है आप लोगों के पास, एक में चार्टर एक्ट 1833, ऑप्शन बी में है भारतीय परिषद अधिनियम अठारह सौ इकसठ, ऑप्शन सी में है भारतीय परिषद अधिनियम अठारह सौ निन्यानवे तथा आखिरी डी ऑप्शन है भारतीय परिषद अधिनियम उन्नीस सौ तिरासी। तो मित्रों किस अधिनियम द्वारा भारत के गवर्नर जनरल को अध्यादेश जारी करने की शक्ति प्रदान की गई है? आप लोगों के पास ऑप्शन है, जवाब दीजिएगा मित्रों। तो मित्रों this question is the right answer option दो। तो मित्रों क्या आंसर हो, हो जाएगा? ऑप्शन दो is the right answer मित्रों। This question answer will be two. तो मित्रों कहता है किस अधिनियम द्वारा भारत के गवर्नर जनरल को अध्यादेश जारी करने की शक्ति प्रदान की गई है? तो ये की गई है अठारह सौ इकसठ, भारतीय परिषद अधिनियम अठारह सौ इकसठ। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो रेगुलेटिंग एक्ट कब पारित हुआ था मित्रों? रेगुलेटिंग एक्ट कब पारित हुआ था? ऑप्शन ए में सत्रह सौ सतासी, ऑप्शन बी में सत्रह सौ पैंसठ, ऑप्शन सी में सत्रह सौ तिरासी तथा ऑप्शन चार में मित्रों सत्रह सौ सतहत्तर। तो मित्रों रेगुलेटिंग एक्ट कब पारित किया गया था? ऑप्शन क्या होगा मित्रों? आप लोग जवाब दीजिए। वैसे इसका आंसर हो जाएगा उत्तर एक, यानी मित्रों सत्रह सौ सतासी। क्या मित्रों? सत्रह सौ सतासी में रेगुलेटिंग एक्ट पारित किया गया था मित्रों। रेगुलेट रेगुलेटिंग एक्ट पारित किया गया था कब मित्रों? तो सत्रह सौ सत्तावन, सत्रह सौ सतासी ईस्वी को रेगुलेटिंग एक्ट पारित किया गया था मित्रों। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं बिना देरी किए, तो चलिए मित्रों नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कर रहा है अपना। ने, ने, नेक्स्ट क्वेश्चन मित्रों, मार्ले मिंटो नहीं सॉरी मिंटो मार्ले मिंटो मार्ले सुधार का उद्देश्य क्या था? ऑप्शन ए में पृथक निर्वाचन प्रणाली, ऑप्शन बी में पूर्ण स्वतंत्रता देना, ऑप्शन सी में भारतीयों का भागीदारी बढ़ाना तथा डी में कोई नहीं। तो मित्रों मित्रों मिंटो मार्ले का सुधार का उद्देश्य क्या था? मिंटो मार्ले सुधार का क्या उद्देश्य था? ऑप्शन है आप लोगों के पास, माइंड में क्वेश्चन तैयार कीजिए। तो मित्रों मिंटो मार्ले का सॉरी मिंटो मार्ले सुधार का उद्देश्य क्या था? तो इसका उद्देश्य था मित्रों पृथक निर्वाचन प्रणाली। क्या मित्रों? पृथक निर्वाचन प्रणाली मिंटो मार्ले सुधार का उद्देश्य था मित्रों। क्या? पृथक निर्वाचन प्रणाली। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो किस अधिनियम किस अधिनियम की प्रमुख विशेषताएं प्रांतीय स्वायत्तता थी? ऑप्शन ए में मित्रों 1945, ऑप्शन बी में 1935, सी में अठारह सौ उन्नीस सौ अठासी और डी में मित्रों उन्नीस सौ नब्बे। तो मित्रों इसका आंसर क्या होगा मित्रों? किस अधिनियम की प्रमुख विशेषता प्रांतीय स्वायत्तता थी स्वायत्तता थी? तो मित्रों this question is the right answer option एक, यानी कि 1945। क्या होगा मित्रों? 1945 इज द राइट आंसर. 1945 अधिनियम की प्रमुख विशेषता क्या थी? प्रांतीय स्वायत्तता। क्या मित्रों? प्रांतीय स्वायत्तता इसकी विशेषता थी। किस अधिनियम का था? 1945। नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें मित्रों तो नेक्स्ट क्वेश्चन है अपना कि अखिल अखिल भारतीय महासंघ स्थापित करने का प्रावधान शामिल किया गया था किसमें? उत्तर ऑप्शन एक में है भारत सरकार अधिनियम 1955, भारत सरकार अधिनियम 1935 या तीन में है अगस्त प्रस्ताव 1940 या डी में मित्रों कोई नहीं। तो मित्रों अखिल भारतीय महासंघ स्थापित करने का प्रावधान शामिल किया गया था किसमें? तो this question is the right answer उत्तर एक। मित्रों क्या होगा? उत्तर एक। मित्रों उत्तर एक यानी कि उत्तर एक यानी कि मित्रों अखिल भारतीय महासंघ स्थापित करने का प्रावधान मित्रों किसमें है? तो भारतीय सर, भारत सरकार अधिनियम 1955। तो मित्रों आज इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कीजिए और जिन भाई बहनों ने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। और हाँ मित्रों, जिन दोस्तों के पास दोस्त है, ग्रुप है, वो अब अपने ग्रुप में मित्रों शेयर कर कर दीजिए ताकि आप लोग ज़्यादा जनसंख्या में पढ़ाई कर सके। तो आज इतना ही। जय हिंद, जय भारत, जय यूथ। प्लीज़ शेयर करना ना भूलें। Technical competition warriors. Love you to all my guys.